दोस्तों अक्षे कुमार और रजनी कांथ स्टारर रोबोट 2.0 फैंस को काफी पसंद आ चुकी है वहीं फिल्म के आखरी सीन में फैंस को शंकर और रजनी कांथ ने एक तगड़ा सप्राइज दिया है और एंटर्टेमन की दुनिया में आप ये सप्राइज वाली बातें कब तक छुपा सकते हैं दरसल जैसे ही फिल्म के आखरी क्रेडिट्स आते हैं दर्शकों को जलक मिलती है रजनी कांथ के किरदार यानि की चिट्टी रोबोट के 3.0 वर्जन की तो इससे ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि इस फिल्म का तीसरा पार्ट लाया जा रहा है तो अब इस फिल्म के 3.0 वर्जन की खासियत क्या होगी और ये क्या करेगा अब यह तो फिल्म के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको इस फिल्म से जुड़ी कुछ जानकारियां देने वाले हैं तो अगर आप भी इस फिल्म से जुड़ी हर बात जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रही है साथ ही बॉलिवोड इंडस्टी के इस ब्लॉग बस्टर मूवी के लिए आप हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें जैसा कि आप जानते हैं साउट सूपरस्टार रजनी कांथ की मोस्ट अवेटेड फिर्म रोबोट 2.0 जिसमें अक्षे कुमार और रजनी कांथ ने अपने दमदार अबिने से अपने फैंस के दिलों में एक अलग जगा बनाई थी यह फिल्म साइन्स फिक्शन मुवी थी जिसे ऐसे शंकर द्वारा डारेक्ट किया गया था और अली राज शुभाश करन द्वारा प्रेड्यूस किया गया था इस फिल्म के फर्स्ट पार्ट को साल सन 2010 में रिलीस किया जा चुका है जिसमें रजनी कांथ के साथ अशुर राय नजर आई थी जिसे दर्शकों द्वारा बेहद ही अच्छा रिस्पॉंस दिया गया था जिसके बाद इसके सेकेंड पार्ट को लाया गया यह फिल्म में एक बड़े बजट की फिल्म थी जिसने बॉक्स ओफिस पर साथ करोर से जादा की कमाई की थी और वर्ल्ड के सबसे जादा मेंगे फिल्म की लिस्ट में नवे स्थान पर शामल हो चुकी थी फिल्म को 14 अन्य भाशाओं में भी डब किया गया जिसे हर जगा अच्छा रिस्पॉंस मिला फिल्म के रोबोट 2.0 में में लीड रोल में अक्षे कुमार के साथ रजनी कांत और एमी जैक्सन नज़र आये थे जैसा कि आप सभी जानते हैं फिल्म एक रोबोट पर आधारित थी जिसमें अक्षे कुमार एक भायानक डरावनी पक्षी के रूप में नज़र आये थे और इस पक्षी से अपने शहर को बचाने के लिए रजनी कांत यानी चिट्टी को फिर से जिन्दा किया जाता है इस फिल्म की कहानी बेहद पसंद की गई थी जिसके बाद इस फिल्म के तीसरे पार्ट को बनाने की बात कही जा रही है जैसा कि फिल्म के आखरी सीन में हमें रजनी कांत का सस्पेंस देखने को मिला था ऐसे में यह साफ हो चुका है कि इस फिल्म के तीसरे पार्ट को जल्दी बॉक्स ओफिस पर लाया जाएगा ऐसे में फिल्म रोबोट 2.0 के अगले पार्ट यानि की 3.0 के सीक्वल को लेकर फैंस बेहद उतसाहित हैं और बेसबरी से इसका इंतजार कर रहे हैं हाला कि कुछ लोगों का मानना है कि इस फिल्म का नाम चिट्टी हो सकता है बात की जाए फिल्म के स्टार कास्ट की तो आपको बता दें फिल्म में एक बार फिर रजनी कांथी नजर आने वाले हैं रजनी कांत के साथ फिल्म में उनका साथ कौन देता हुआ नजर आएगा यह तो फिल्म रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा जैसे कि आपने देखा होगा कि फर्स्ट पार्ट में अश्वयर राय इनके साथ नजर आई थी वहीं सेकंड पार्ट में विलन के तोर पर अक्षे कुमार नजर आए थे अब देखना यह होगा कि इसके बाद अब कौन सा नया चहरा इस फिल्म के तीसरे पार्ट के साथ जुड़ता है इस पर अभी किसी की खुलासा नहीं हुआ है कि इसमें कौन सा नया चहरा जुड़ेगा लेकिन जल्दी आप लोगों को इस फिल्म की अनाउंस्मेंट कर दी जाएगी वेल अब देखना यह होगा कि फिल्म में हमें क्या नया ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है क्या फिल्म पिछले दो सीरीज की तरह बॉक्स ओफिस पर आट सो करोर से जादा की कमाई कर पाएगी या नहीं तो दोस्तों आपको रोबोट 3.0 का कितना बेसबरी से इंतिजार है आप हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताईएगा साथ ही बॉलिवूड इंडस्टी से जुड़ी ऐसी ही धमाकेतार खबरों को लगतार जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें